एक लड्डू के लिए आप कितने रुपए खर्च कर सकते हैं? बात पूजा में चढ़ाने के लिए प्रसाद की हो या फिर किसी खुशखबरी को लोगों के साथ बांटने के लिए मिठाई खरीदने की हो, पर पीस आप कितने रुपए खर्च कर सकते हैं? दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, चलिए तीस रुपए। अब हो सकता है आप ज्यादा पैसे वाले हों तो एक मिठाई की पीस के लिए आप सौ रुपए तक खर्च कर दें। अब इससे ज्यादा तो कोई खर्च करेगा नहीं, क्योंकि एक मिठाई तो खरीदनी नहीं है। लेकिन आज जो खबर हम आपको बताने वाले हैं उसमें एक लड्डू की कीमत इकसठ लाख रुपए है। और सिर्फ इकसठ लाख रुपए ही नहीं, बल्कि कहीं एक लड्डू छब्बीस लाख में बिका है तो कहीं छियालीस लाख रुपए इसके दाम लगाए गए हैं, तो कहीं इकसठ लाख में भी लोगों ने इसे खरीदा है। यानी कि सिर्फ और सिर्फ एक लड्डू इकसठ लाख रुपए में लोगों ने खरीदा है। बताते हैं आपको इकसठ लाख रुपए में लड्डू की खासियत आखिर इसकी क्या है, इसे इतने ज्यादा महंगे दाम में किसने खरीदा है, पूरी जानकारी आपको आगे देंगे। मगर उसके पहले नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। पूरे देश में बड़े ही धूमधाम से गणेश उत्सव को मनाया गया है। कहीं छोटे गणेश जी की पूजा की गई तो कहीं बड़े बड़े गणेश मूर्ति को लाकर ढोल नगारा बजाकर गणेश जी की पूजा बड़े ही धूमधाम से की गई। जिसकी जैसी श्रद्धा उसने वैसे ही पूजन किया है। लेकिन इस बार हैदराबाद में कुछ ऐसा हो गया कि गणेश उत्सव बीत जाने के बाद भी ये चर्चा का विषय बना हुआ है। तो हमने भी सोचा आपको इस बारे में बताया जाए कि आखिर हैदराबाद में इस बार ऐसा क्या हो गया जिसके बाद गणेश उत्सव एकदम खास बन गया है और लोग अभी तक ना ही पूजा को भूल पा रहे हैं और ना ही हैदराबाद में जो गणेश जी के पूजन में चढ़ाए गए प्रसाद है उसको लोग भूल पाने का नाम ले रहे हैं। तो मामला तेलंगाना के हैदराबाद का है, जहां भगवान गणेश जी को प्रसाद के रूप में इकसठ लाख रुपए का एक लड्डू चढ़ाया गया है। जी हाँ, लड्डू करीब इकसठ लाख रुपए में नीलाम किया गया है और लोगों ने इसे खरीदा भी है। नीलामी गणेश उत्सव के दौरान पंडाल में ही हुई है। रिपोर्ट्स के मुताबिक रिचमंड विला सन सिटी के लोगों ने गणेश पंडाल से प्रसाद के लड्डू को सामूहिक रूप से खरीदा है, जिसमें सभी धर्म के लोग शामिल हैं। लड्डू खरीदने में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब एक साथ मिलकर एक साथ पैसे इकट्ठा कर कर इकसठ लाख रुपए में लड्डू को खरीदे हैं। लड्डू का वजन करीब बारह किलोग्राम बताया जा रहा है। तो वहीं इस लड्डू को खरीदने के लिए करीब सौ लोगों ने एक दूसरे के साथ पैसे बांटे और उसके बाद साठ दशमलव आठ लाख रुपए खर्च किए गए सिर्फ और सिर्फ एक लड्डू के लिए। दावा ये भी किया जा रहा है कि अब ये दुनिया का सबसे महंगा लड्डू बन गया है, जो कि इतनी बड़ी कीमत में नीलाम हुआ है। आपको बता दें, यहाँ रिचमंड विला सन सिटी में करीब पाँच साल से इसी तरीके से हर गणेश पूजन में हर साल लड्डू की नीलामी का कार्यक्रम किया जाता है। सोसाइटी के द्वारा यहाँ एक ट्रस्ट बनाया गया है जिसके जरिए लड्डू की नीलामी होती है और उससे जो भी रुपए प्राप्त होते हैं, जितने भी रुपए आए, उससे करीब डेढ़ दर्जन से भी ज़्यादा एनजीओ के माध्यम से जो ज़रूरतमंद बच्चे हैं उनके स्वास्थ्य पर, उनके शिक्षा पर ये पैसे खर्च किए जाते हैं। और अब यही वजह है कि ये लड्डू चर्चा का विषय बना हुआ है। हर रोज लोग उस लड्डू के बारे में बात कर रहे हैं और वो समझ नहीं पा रहे कि आखिर इस लड्डू में ऐसा क्या था कि लोगों ने इकसठ लाख रुपए एक लड्डू को खरीदने में खर्च कर दिए। इतना ही नहीं बल्कि इस पंडाल के अलावा और भी दो जगह है यहाँ पर जहाँ गणेश जी के लड्डू की नीलामी का कार्यक्रम हुआ और वहां पर एक पंडाल में छियालीस लाख में एक लड्डू नीलाम हुआ है, तो वहीं बालापुर में चौबीस दशमलव छह शून्य लाख रुपए में एक लड्डू नीलाम हुआ है। तो कुछ इस तरीके से हैदराबाद में गणेश भगवान की पूजा की गई और लड्डू को नीलाम भी किया गया, जिसकी चर्चा अब चारों ओर हो रही है। भक्तों ने पूरी आस्था के साथ भगवान गणेश की पूजा अर्चना की है। उसी बीच भगवान गणेश को चढ़ाए जाने वाले लड्डू की कीमत भी अब सुर्खियों में छाई हुई है। अब आप अपनी राय लड्डू के नीलामी को लेकर कमेंट बॉक्स में बताइए। क्या कभी आपने सोचा था कि जिस लड्डू के लिए आप पाँच, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, सौ रुपए तक सिर्फ देने को तैयार होते हैं, तो वही लड्डू को कोई इकसठ लाख रुपए में खरीद जाएगा? बाकी आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय बताइए, वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।